हेलो फ्रेंड्स आप सभी का नी ओवल्टेक में स्वागते हैं दोस्तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी कुश्कवरी है रोडवेज की तरफ से बंपर भरती आ चुकी है जी हाँ दोस्तो रोडवेज में कंड़क्टर के पदो पर बंपर भरती आ चुकी है 2400 पर दोस्तो इसका official notification जारी हो चुका है और online आविदन जो है शुरू हो चुके है इसकी आविदन की जो last date है वो 30 November है आविदन करने की दोस्तो इस भरती की मैं आपको पूरी जान करेंगा बस आप वीडियो को last टेक देगा अगर आप दस्वी पास हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी कुशकवरी है रोडवेज के अंदर बंपर भरती आ चुकी है दस्वी पास candidates के लिए तो दस्वी पास सभी candidates इस वीडियो को last टेक देखेगा और अगर आप बारवी पास है या ग्रेजुएट पास है तो भी आप अपलाई कर सकते हैं दस्वी बैसेस बे और दोस्तो यहाँ पर आपको age limit जो है 18 से 35 साल है तो काफी अच्छी यहाँ पर age limit है और I.E.S.U.M.A. में चूट जो है अलग से दी जा रही है और रोज़जाना हमारे चैनल के माद दिम से आप सभी को सरकारी नोकली खपर सबसे पहले दी जाती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा वीडियो की नीचे सलाल बटन को दबा करके साथ इसाथ घंटी का पहलाएका जरूर दबा दीजेगा ताकि हमारे दोरा नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चली दोस्तों आपको बदा दे रोडवेज की इस भरती की जानकारी और आविदन करने के लिए आप जो है हमारी वेबसाइट को भी सर्च कर सकते है www.tipswaradbuzz.xyz जैसे आप गूगल में सर्च करेंगे के बारे में दोस्तों गुजरात स्टीड रोड ट्रांस्पोर्ट कॉर्परेशन जी एस आर टीसी की तरफ से कंड़क्टर के पदोपर बंपर भरती आ चुकी है 2389 ओल्मस 2400 पदोपर ये वेकिंस इस है ओनलाइन आविदन जो है इसके चर रहे है 16,000 रुपे आपको पर मन्त कम से कम सैलरी मिलेगी एज लिमिट 18-35 साल है अगर आपकी भी उम्र 18-35 साल है तो आप अपलाई कर सकते हैं सेलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको नोटिफिकेशन विजिट करना होगा गुजरात की जॉब लोकेशन है क्वालिफिकेशन दसफी पास, बार्वी पास अगर आप दसफी पास भी है तो भी आप अपलाई कर सकते हैं बार्वी पास के इंडियर्स भी अपलाई कर सकते हैं अविधन का पूरा प्रोसेस यहां पर दिया गया है अधिक जानकरी के लिए आप हमारी वबसाइट को जरूर विजिट कीजेगा यहां पर आपको रोडवेज की इस भरती की पूरी जानकरी मिल जाएगी आपको आविधन कैसे करना है क्या क्या आपको फोर्म भरना होगा क्या क्या डॉकुमेंट्स आपको लगाने है क्या क्या आपको इंफोर्मेशन फिल करनी है फोर्म भरते वक्त ध्यान से आपको फोर्म भरना है ताकि आपका फोर्म रिजेक्ट ना हो ठीके आविधन एक नॉमबर से शुरू हो रहे है 30 नमबर इसकी लास जेटे आविदन करने की आविदन का ओनलाइन का आपको लिंक मिल जाएगा नोटिफिकेशन के साथ में ठीक है दोस्तों तो अधिक जानकरी के लिए अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजेगा जे हिन जे भारत